नमस्कार, सुलगता सवाल में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ anshika. आज सवाल g20 के सफल आयोजन से बौखलाई कांग्रेस पर सुलगाएंगे। मोदी राज में भारत को मिली बड़ी सफलता के बाद कैसे कांग्रेस की अंतर्कलह खुलकर सामने आई है, वो बताएंगे। दिल्ली में दो दिवसीय g20 सम्मेलन का आयोजन किया गया। इस पर कांग्रेस पार्टी ने सरकार की और देश की छवि को खराब करने के लिए तमाम कोशिशें की, लेकिन सब नाकाम रहा। लेकिन अब कांग्रेस नेता ही पीएम मोदी के मुरीद होते दिखाई दे रहे हैं। कांग्रेस सांसद shashi tharoor ने कार्यक्रम के सफलतापूर्वक खत्म होने को लेकर मोदी सरकार की तारीफों के कसीदे पढ़ना शुरू कर दिए, जिससे कांग्रेस आलाकमान की नींदें उड़ गई हैं। ऐसे में थरूर के सरकार की तारीफ करने पर तमाम सवाल सुलग रहे हैं। g20 पर सरकार के मुरीद क्यों हुए थरूर? g20 पर थरूर के बयान के क्या है मायने? क्या g20 का विरोध कांग्रेस को पड़ गया भारी? क्या कांग्रेस में फिर होगी कोई बड़ी बगावत? ये सवाल इसीलिए सुलग रहे हैं क्योंकि कांग्रेस ने जहां g20 के दौरान हर एक मौके पर मोदी सरकार को घेरने की कोशिश की, वहीं पार्टी के ही नेता मोदी के फैन हो गए हैं। g20 की सफलता हो या फिर g20 का डिनर, हर मामले में कांग्रेस ने केवल झूठ फैलाया, सरकार पर निशाना साधकर देश की छवि पर कलंक लगाने की कोशिश की। लेकिन तमाम अड़चनों के बाद भी g20 सम्मेलन सफल रहा और दुनिया भर में मोदी का डंका बज गया, जिसे गांधी परिवार और मल्लिकार्जुन खड़गे मायूस चेहरों के साथ देखते रह गए। लेकिन अब g20 की सफलता पर कांग्रेस की अंतर्कलह सामने आ गई है और कांग्रेस नेता ने सरकार के पक्ष में ऐसा बयान दे दिया है जिससे कांग्रेस आलाकमान के भी होश उड़ गए हैं। पार्टी सांसद shashi tharoor ने g20 सदस्यों की नई दिल्ली घोषणा पत्र की सराहना करते हुए इसे भारत के लिए कूटनीतिक जीत बताया है। थरूर ने नई दिल्ली घोषणा पत्र पर सभी सदस्य देशों को आम सहमति पर लाने के लिए भारत की सराहना की है। थरूर ने कहा है, ये एक अच्छी उपलब्धि है क्योंकि g20 summit से पहले तक ऐसी उम्मीद थी कि कोई समझौता नहीं होगा, इसीलिए संयुक्त बयान जारी करना संभव नहीं हो सकता था। g20 के पहले दिन ही प्रधानमंत्री Narendra Modi ने कहा था कि औपचारिक रूप से नई दिल्ली g20 leader summit घोषणा पत्र पर आम सहमति बन गई थी। g20 में कई देश यूक्रेन युद्ध को लेकर रूस की निंदा करना चाहते थे, तो वहीं रूस और चीन इस विषय का उल्लेख नहीं करना चाहते थे। लेकिन थरूर ने रूस यूक्रेन युद्ध के मामले को भारत की ओर से अनोखे अंदाज में डील किए जाने पर भी बात की और इसे लेकर भी भारत की सराहना करते दिखाई दिए।
Tharoor ने इस पर कहा, भारत इस अंतर को पाटने का फॉर्मूला ढूँढने में सक्षम रहा और ये एक महत्वपूर्ण कूटनीतिक उपलब्धि है, क्योंकि बिना साझा बयान के कोई शिखर सम्मेलन होता है तो इसे हमेशा उस देश के लिए झटका माना जाता है जो इसकी अध्यक्षता कर रहा होता है। थरूर ने आगे जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के आयोजन पर भी अपने विचार रखे और कहा, सरकार ने वास्तव में इसे पीपल्स जी ट्वेंटी बना दिया। बीजेपी ने दुनिया के नेताओं के इस विशाल सम्मेलन को अपने लिए एक उपलब्धि में बदलने की कोशिश की। अध्यक्षता के दौरान भारत सरकार ने कुछ ऐसा किया जो पिछले जी ट्वेंटी के अध्यक्षों ने नहीं किया था। वास्तव में इसे राष्ट्रव्यापी कार्यक्रम बना दिया। अट्ठावन शहरों में 200 बैठकें हुई। कुछ मायनों में जी ट्वेंटी के संदेश को पूरी जनता तक ले जाने का श्रेय भारत को जाता है। shashi tharoor के सरकार की तारीफों में कसीदे पढ़ना कांग्रेस के लिए बड़ा झटका माना जा रहा है, क्योंकि थरूर के बयान ने कांग्रेस की टेंशन बढ़ा दी है। हालाँकि जितना जरूरी ये जानना था कि shashi tharoor ने मोदी सरकार को लेकर कौन सा ऐसा बयान दे दिया जिससे कांग्रेस आलाकमान की हवाइयां उड़ गई, उतना ही जरूरी ये जानना भी है कि थरूर ने अभी ही ये बयान क्यों दिया है। जाहिर सी बात है, कांग्रेस जहां जी ट्वेंटी के मसले पर केंद्र सरकार को लगातार घेरती आई है, फिर कांग्रेस की तरफ से झूठ फैलाते हुए भारत की इतनी बड़ी सफलता को फ्लॉप करार दिया गया है। उस बीच थरूर के इस बयान के कई बड़े सियासी मायने हैं। साफ बात है कि साउथ की राजनीति में कांग्रेस अपनी जमीन को और मजबूत कर रही है। केरल के वायनाड से राहुल गांधी फिलहाल सांसद हैं, जहां की राजनीति में कांग्रेस काफी एक्टिव है। वहीं shashi tharoor भी केरल कांग्रेस के बड़े नेताओं में से एक है। अपनी अलग पहचान रखने वाले पॉपुलर नेता shashi tharoor भी केरल की पॉलिटिक्स में एक्टिव हो गए हैं। कुछ महीनों पहले ही थरूर ने केरल का दौरा भी किया था, लेकिन कांग्रेस की ओर से उन्हें इस बार कोई खास भाव नहीं दिया जा रहा, जिससे थरूर को लेकर माना जा रहा था कि वो कांग्रेस को कोई बड़ा झटका दे सकते हैं। हालाँकि सवाल ये भी उठता है कि अगर थरूर को कांग्रेस की ओर से भाव नहीं मिल रहा है तो फिर उन्हें कांग्रेस वर्किंग कमेटी का मेंबर क्यों बनाया गया? बात सही है, shashi tharoor को हाल में कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे की ओर से बनाई गई सीडब्ल्यूसी की टीम में जगह दी गई थी, लेकिन वो महज थरूर को खुश करने के लिए था, क्योंकि थरूर ही कांग्रेस के अध्यक्ष चुनाव में खड़गे के प्रतिद्वंदी के तौर पर खड़े थे। लेकिन जीत गांधी परिवार की पसंद मल्लिकार्जुन खड़गे की ही हुई थी, क्योंकि अध्यक्ष पद किसी को भी सौंपे जाने के लिए गांधी परिवार के लिए सबसे ज्यादा जरूरी था कि वो शख्स गांधी परिवार के ही कहने पर चले, और थरूर के मामले में ऐसा नहीं हो पाता, क्योंकि थरूर ऐसे नेता नहीं जो किसी के कहे मुताबिक चले।
तो ऐसे में खड़गे को राहुल सोनिया की मेहरबानी से कांग्रेस अध्यक्ष बना दिया गया। अब चुनाव में थरूर हारे तो इसके बाद वो कोई बगावत ना करते। ऐसे में महज उन्हें खुश करने के लिए सीडब्ल्यूसी में शामिल कर लिया गया। लेकिन shashi tharoor की असली मांग तो केरल पॉलिटिक्स का हिस्सा बनना है, जहां उन्हें कोई बड़ी जिम्मेदारी पार्टी की ओर से चाहिए, लेकिन कांग्रेस आलाकमान इससे सहमत नहीं है। ऐसे में माना जा रहा है कि shashi tharoor ने अपनी अनदेखी के चलते बगावती तेवर दिखाते हुए पीएम मोदी के तारीफों में कसीदे पढ़ना शुरू कर दिए, जो कांग्रेस आलाकमान के गले से नीचे नहीं उतर पा रहा है। हालांकि थरूर पहले नेता नहीं है, इससे पहले कांग्रेस पार्टी के वरिष्ठ नेता और सोनिया गांधी के सबसे वफादार पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह भी पीएम मोदी के मुरीद होते दिखाई दिए थे। कांग्रेस के नेता डॉक्टर मनमोहन सिंह ने पीएम Narendra Modi की विदेश नीति की जमकर सराहना की थी। रूस यूक्रेन युद्ध के चलते बिगड़े हालातों को संभालने के लिए भारत ने जो भूमिका निभाई, दोनों देशों से शांति की अपील करते हुए भारत ने जिस तरह अपने संप्रभु और आर्थिक हितों को पहले स्थान पर रखा, उसकी तारीफ की। बढ़ती अर्थव्यवस्था के लिए वैश्विक स्तर पर भारत को मिल रहे सम्मान पर मनमोहन सिंह गर्व महसूस करते दिखाई दिए। इतना ही नहीं, मनमोहन सिंह ने यहां तक कहा था कि भारत बदलती विश्व व्यवस्था में एक अद्वितीय आर्थिक अवसर के मुहाने पर खड़ा है। एक बड़े बाजार और प्रचुर मानव और प्राकृतिक संसाधनों के साथ एक शांतिपूर्ण लोकतंत्र के रूप में भारत आने वाले दशकों में सेवाओं, विनिर्माण और उत्पादन पर जोर देकर दुनिया की एक आर्थिक महाशक्ति बन सकता है। सिंह के बयान से भी कांग्रेस पार्टी को बड़ा झटका लगा था, क्योंकि मनमोहन सिंह का ये बयान उस वक्त आया था जब विश्व के 20 शक्तिशाली देशों के नेता जी ट्वेंटी में शामिल होने के लिए दिल्ली पहुंचना शुरू हो चुके थे। भारत की मेजबानी में जी ट्वेंटी का सफल आयोजन मोदी सरकार की बड़ी सफलताओं में से एक है, जिसकी सराहना न सिर्फ देश में बल्कि दुनिया भर में हो रही है। जी ट्वेंटी के इस सफल आयोजन से न सिर्फ भारत के लिए आने वाले समय में सफलता के मुकाम तक पहुंचने के लिए कई और रास्ते खुले हैं, बल्कि ये मोदी विरोधियों के लिए भी बड़ा जवाब है। हालांकि कांग्रेस ने सरकार की सफलता पर यह झूठ तक फैला दिया था कि भारत की मेजबानी में हुआ जी ट्वेंटी का सम्मेलन पूरी तरह से फ्लॉप रहा। लेकिन अब जिस तरह से कांग्रेस के ही नेता shashi tharoor ने भारत सरकार की सराहना की है और वो पीएम मोदी के मुरीद होते दिखाई दिए हैं, उससे न सिर्फ कांग्रेस के सारे दावे खोखले साबित हुए हैं, बल्कि थरूर के बयान के बाद कांग्रेस की अंतरकलह खुलकर सामने आ गई है। ऐसे में shashi tharoor के बयान के बाद अब कांग्रेस में जल्द ही बड़ी बगावत के संकेत मिलते दिखाई दे रहे हैं।
जिससे राहुल, सोनिया और खड़गे की टेंशन बढ़ गई है। सुलगता सवाल में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। नए मुद्दे के साथ फिर पेश होंगे, तब तक के लिए देखते रहिए capital TV. नमस्कार।